Hello everyone, welcome to Real Concept. तो आज हम लोग बात करने वाले हैं अपने पार्ट फाइव के बारे में, नंबर सिस्टम का जो <clears throat> नया पार्ट है। इसमें हम लोग टाइप वाइज चल रहे थे। कैसे टाइप वाइज चल रहे थे, तो हम लोग टाइप बी के बारे में बात करने वाले हैं आज, ठीक है। तो इसमें किस टाइप के क्वेश्चंस बनने वाले हैं उसमें हम लोग बात करने वाले हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन में लिख, मैं बोल दे रहा हूँ आप लोगों को, डिक्टेट कर दे रहा हूँ, आप लोग लिख लीजिए, ठीक है, इंग्लिश वालों भी हिंदी वालों भी, ठीक है। तो देखो पहला क्वेश्चन ये है कि तीन क्रमागत सम संख्याओं का योग 24 है। कितना? 24। तीन क्रमागत सम संख्याओं का योग 24 है, तो ठीक बीच वाली संख्या क्या है? तो ठीक बीच वाली संख्या क्या है? तो इंग्लिश वाले लिखें, the sum of three consecutive even number, the sum of three consecutive even numbers is 24। 24 मतलब 24, ठीक है। What is the exact middle even number? What is the exact middle even number? तो क्वेश्चन पहला लिख लिए हैं आप लोग सभी, गुड। तो इसमें क्या क्या गिवन है? सबसे पहली बात क्या क्या गिवन है इसमें, हमें गिवन है कि तीन क्रमागत संख्याएं हैं, तीन क्रमागत संख्या की बात कर रहा है, ठीक, और इनका सम कितना है? 24 है। समझ में आया? यानी कि अगर मैं n की बात करूं, यहां पर 3 है, ठीक, और s आपको पता है 24 है, n और s के बारे में आपको पता है, ठीक। तो अब मैं बात कर रहा हूं इसके मिडिल नंबर के बारे में। तो मिडिल नंबर कैसे फाइंड आउट किया जाता है मैं इसके बारे में बता दे रहा हूँ, ठीक है। मिडिल नंबर को चाहे वो आपका ऑड हो चाहे इवन हो, चाहे वो ऑड हो चाहे इवन हो, तो आपको मिडिल नंबर कैसे फाइंड आउट करना है। अगर आपका नंबर जो है चाहे ऑड हो चाहे इवन, ठीक, ये जो सम है आपका चाहे ऑड हो चाहे इवन, उन सभी के लिए एक ही फॉर्मूला बनता है। वो क्या है? वो है हमारा सम अपॉन एन। सिंपल सी बात है। क्या समझे आप? चाहे ऑड के लिए ले लो चाहे इवन के लिए, बात दोनों के लिए बराबर है। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? 24 अपॉन थ्री, आंसर क्या आ जाएगा? 8। 8 is the middle answer, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात। ऐसे ही आपका 5, अगर 5 की बात कर रहा है तो 5 संख्याओं का योग, मैं इस तरीके से और क्वेश्चन ले ले रहा हूँ, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 2, वो क्या कह रहा है कि <clears throat> पांच क्रमागत सम संख्याओं का योग, पांच क्रमागत सम संख्याओं का योग 80 है, ठीक। तो सबसे छोटी सम संख्या ज्ञात करो, सबसे छोटी सम संख्या ज्ञात करो।
The sum of five consecutive even number, the sum of five consecutive even number is 80. What is the smallest number? What is the smallest even number? Find out करना है, ठीक है, हमें इवन नंबर फाइंड आउट करना है। इसमें एन बराबर कितना दिया गया है, पाँच दिया गया है, और एस बराबर कितना दिया गया है, एट्टी दिया गया है। तो सिंपल सी बात है, आपका ये मिडिल नंबर आपको फाइंड आउट करना है ना, मिडिल नंबर नहीं भाई, स्मॉलेस्ट नंबर हमें पता करना है, स्मॉलेस्ट करना है। तो उसके लिए हम एक तो आपका मिडिल नंबर निकालो पहले, ठीक है, मिडिल नंबर निकालोगे तभी आपको पता चल जाएगा कि वहाँ से कैसे निकालना है आपको, ठीक है। ध्यान से देखना, मिडिल नंबर कितना है, मिडिल नंबर आपका अस्सी माइनस पाँच, ठीक, कोई दिक्कत वाली बात। तो ये हो गया कितना, पाँच एक के पाँच, और ये हो गया आपका कितना, पाँच छंग तीस, सोलह हो गया आपका, ठीक है, सोलह पंचे अस्सी। तो अब देखना ध्यान से, मैंने कहा च-, पांच संख्याओं का मैंने अपना पद बना दिया, पाँच, ये मान लीजिए पांच संख्याओं का पद है, सोलह यहाँ कहीं है, ठीक है। तो अब ये बताइए, अगर सम संख्याएं हैं, कह रहा है ना क्रमागत सम संख्याओं का योग अस्सी है ना, तो ये बताओ क्रमागत सम संख्याओं का योग, क्रमागत बात कर रहा है ना, तो यहाँ से मैं माइनस दो इधर जाऊँगा, ठीक है, फिर यहाँ से माइनस दो इधर जाऊँगा, तभी तो आपको सबसे छोटा वाला नंबर मिलेगा। सबसे छोटा वाला नंबर कौन सा है, यहाँ सबसे छोटा वाला नंबर यानी कि स्मॉलेस्ट है, स्मॉलेस्ट है। देखो भाई पद देखो ना, टर्म देखो, टर्म कौन से नंबर पे है, इधर फर्स्ट है और इधर लास्ट है, यानी ये फिफ्थ है, यानी कि ये लार्जेस्ट होगा। अगर यहीं पर ये कह देता कि स्मॉलेस्ट एंड लार्जेस्ट दोनों का, दोनों का नंबर बताना है, तो क्या करते आप, यहाँ पर दो, यहाँ पर एक बार माइनस जाते, फिर उसके बाद दूसरा नंबर, दूसरा माइनस जाते, तब आपको पता चलता है। यहाँ से दो माइनस गए, कितना हुआ चौदह, फिर उसके बाद माइनस जाओ, ये आपके बारह, तो बारह आपका स्मॉलेस्ट नंबर निकल के आ गया, ठीक है, ये आपका आंसर निकल गया। अगर मैं कह देता लार्जेस्ट की बात है, लार्जेस्ट में क्या होता, इसमें हमने कहा प्लस वन प्लस टू, कितना प्लस टू कर देते, फिर ये आ जाता हमारा कितना अट्ठारह, और फिर प्लस टू करो तो ये आ जाता हमारा कितना बीस। तो बीस आपका क्या है लार्जेस्ट नंबर, और इन सभी को ऐड करके देखना तो आपका आंसर आ जाएगा अस्सी, ठीक है। सिंपल सी बात है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होनी चाहिए। वेरी गुड। चलो ये तो आपका टाइप बी हो गया, ठीक, सवाल आप लोगों ने लिख लिया था, और फिर उसके बाद ये हो गया आपका टाइप बी खत्म। अब टाइप सी के बारे में बात करते हैं। अब ये टाइप सी हमारा क्या है उसके बारे में बात करते हैं, देखते हैं। देखो धीरे धीरे आपके टाइप और ये जितने भी टाइप के क्वेश्चंस बनते हैं आपको ना इस नंबर सिस्टम के, तो वो सारे के सारे मैं कवर करूंगा, टेंशन वाली बात बिल्कुल नहीं है, ठीक है। तो ये हो गया टाइप सी, ठीक। टाइप सी के बारे में देख लो।
तो देखो टाइप सी में क्वेश्चन मैं बोल रहा हूँ, पहला क्वेश्चन जो लिखने वाला है, ठीक है। लेकिन क्वेश्चन लिखने से पहले मैं सोच रहा हूँ कि आपको <clears throat> नहीं, इसमें मेथड बताने वाला कुछ नहीं है। हाँ तो चलिए, तो इसमें देखिए सवाल लिखिए आप लोग पहले, ठीक है। तो सवाल मैं बोल रहा हूँ, चार क्रमागत सम संख्याओं का योग, चार क्रमागत सम संख्याओं का योग छत्तीस है, थर्टी सिक्स, ठीक है, छत्तीस है। तीसरी संख्या ज्ञात करो, कितना, तीसरी संख्या, थर्ड, ठीक है। तो अब देखो english वालों, the sum of four consecutive even number, the sum of four consecutive even number is thirty six, then what is the third number, what is the third number. यहाँ पर हमें दिया गया है एन बराबर कितना भाई, थ्री दिया गया है, तीन क्रमागत की बात कर रहा है ना, सॉरी चार की, चार क्रमागत सम संख्याओं की बात कर रहा है, ठीक है, इतने। और हमें सम कितना दिया गया है, सम कितना थर्टी सिक्स दिया गया है, छत्तीस सम, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पर तीसरी संख्या ज्ञात करने के लिए कह रहा है, कौन सा, थर्ड, थर्ड। अब ये बताओ यार, चलो ठीक है मान लेता हूँ कि वहाँ पर अभी मिडिल और फर्स्ट लास्ट एकदम ये सब इस तरीके से अगर फाइंड आउट करने के लिए कह देता तो निकाल लेते, चलो। लेकिन अब मैं इसको एकदम बेसिक से चल रहा हूँ, ठीक है, एकदम बेसिक से मैं सॉल्व करने के मैं बता रहा हूँ कैसे करना है। अगर मान लो कुछ नहीं आता आपको, मान लो कुछ नहीं आता तो आपको कैसे करना है एकदम। तो मैंने मान लिया, क्या कर लिया, लेट कर लिया। मैंने माना कि हमारे जो क्रमागत सम संख्याएँ हैं, चार क्रमागत कम क्रम मतलब चार क्रमागत जो संख्याएँ हैं वो क्या हैं, एक है आपका x, ठीक है, एक है आपका x और फिर उसके बाद एक है आपका x plus two. भाई सम संख्याओं की बात करना है, प्लस टू कर दिया मैंने, x plus four, x plus six, ठीक। ये चार क्रमागत संख्याएं हैं, इवन सम संख्याएं हैं, ठीक है, इवन नंबर्स हैं। तो अगर ये इवन नंबर्स हैं तो इन सभी का योग कितना दिया गया है भाई, x plus x plus two plus x plus four plus x plus six is equal to कितना दिया गया, थर्टी सिक्स। अब इनको ऐड करो, एक दो तीन चार, फोर एक्स, ठीक, और ये हो गया छः चार दस दो बारह प्लस बारह is equal to thirty six. यहाँ से x, यहाँ four x is equal to ये हो गया आपका कितना, छत्तीस में से बारह गया चौबीस, ठीक। तो ये हो गया x बराबर कितना आ गया, छः चौक चौबीस, यानी कि छः आ गया आपका, x बराबर छः आ गया। तो अब यहाँ से आप कोई भी नंबर निकाल सकते हो, कौन सा नंबर निकाल सकते हो, कोई भी। तो हमें थर्ड पूछा गया है ना भाई, तो थर्ड कौन सा नंबर है ये बताओ, थर्ड कौन से पे आ रहा है, पहला ये है, दूसरा ये है, तीसरा ये है, यानी कि ये है आपका थर्ड, तो यानी x प्लस फोर और ये है जब आपका थर्ड नंबर। तो ये बताइए कि x कितना है हमारा, छः प्लस चार बराबर दस, आंसर नहीं आ गया, सिंपल आंसर था एकदम, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होनी चाहिए। अगर यहीं से ये कह देता कि भाई दूसरा बता दो, सेकंड बता दो, ठीक है, या फिर अगर नहीं आपको पता, चलो ठीक है चौथा बता दो, लास्ट बता दो, ठीक है, सबसे स्मॉलेस्ट बता दो, ऐसे कह देता स्मॉलेस्ट बताओ, तो स्मॉलेस्ट कितना है भाई, एक्स है, स्मॉलेस्ट एक्स है, तो यानी छः इसको मान लो, छः है यहाँ पर दिए आंसर निकाला है। अगर कह कह देता लार्जेस्ट बता दो, लार्जेस्ट सेम वही मेथड है, लार्जेस्ट बता दो, तो ये देखो यहाँ पर क्या हो जाएगा, लार्जेस्ट कितना है यहाँ पे, सबसे बड़ा वाला एक्स प्लस सिक्स, ये कितना हुआ सिक्स प्लस सिक्स, यानी कितना हुआ ट्वेल्व, निकल के आ गया आंसर। तो एक ही क्वेश्चन में कई ढंग के क्वेश्चंस बन जाते हैं आप में, ठीक है। कोई दिक्कत वाली बात अगर आपको समझ में आ रही हो तो बताना, ठीक है। चलिए, तो ये है आपके क्वेश्चंस। <clears throat> तो अब इसके अलावा और क्या है उसके बारे में भी देख लेते हैं भाई। अभी तक हम लोग बात कर रहे थे इनकी, अब बात करेंगे एक और क्वेश्चंस की। देखो अब ये क्या कह रहा है, क्वेश्चन क्या कह रहा है, ध्यान से लिखिएगा, सुनिएगा और लिखिएगा। तो <clears throat> कह रहा है कि छह क्रमागत विषम संख्याओं का योग, छह क्रमागत विषम संख्याओं का योग 180 है। छह क्रमागत विषम संख्याओं का योग 180 है, चौथी संख्या ज्ञात कीजिए, ठीक है, चौथी संख्या, फोर्थ नंबर, ठीक है। अब english वाले लिखें, the sum of six six consecutive odd numbers, the sum of six consecutive odd numbers is 180, full stop, what is the fourth number, ठीक है। तो देखो यहाँ पर सम कितना दिया गया है 180, ठीक, और आपको क्या दिया गया है, हाँ यहाँ पर फाइंड करने के लिए क्या दिया गया है, फोर्थ नंबर, क्या फोर्थ नंबर आपको पता करना है, ठीक। और आपको क्रमागत संख्याएं कितनी है, यानी कि n बराबर आपको क्या दिया गया है 6, ठीक। ये तो मेरे सवाल लिखने का एक तरीका है। तो अब देखो यहाँ सॉल्व करने का तरीका क्या हो सकता है। आप लोग जो बेसिक है एकदम, जो बचपन से सीखते आ रहे हो, लेट कर लेते हैं भाई। ये बताओ छह क्रमागत संख्याओं को कैसे लिख सकते हो। मैंने क्या कहा था एक बार, मैंने कहा x है, ठीक है, x है, आप चाहे इधर भी चले जा सकते हो, इधर भी जा सकते हो। तो एक काम करो ना, तो आप क्रमागत संख्याएं पता कर रहे हो ना, तो एक काम करो इधर से ही ले लो। X माइनस वन मैंने इधर लिख दिया, सॉरी क्रमागत विषम संख्याएं हैं ना, विषम संख्याएं हैं, यानी ऑड नंबर्स की बात कर रहा है। ऑड नंबर में क्या होता है, कितने की डिफरेंस आता है, कॉमन डिफरेंस कितना है, मैंने बताया था ना दो है कॉमन डिफरेंस। अगर दो कॉमन डिफरेंस है तो यहाँ पर मैंने माइनस दो किया, फिर यहाँ पर माइनस फोर कर दिया, ठीक है, ये हो गया। फिर यहाँ पर क्या किया, माइनस माइनस यहाँ पर प्लस टू कर दिया, यहाँ पर एक्स प्लस फोर कर दिया, यहाँ पर एक्स प्लस सिक्स कर दिया। आप चाहे जिस तरीके से कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर आप ऐसे नहीं करना चाहते, सर हमें ऐसे ऐसे प्लस माइनस बड़ा डर लगता है तो हम ऐसा नहीं करना चाहते, तो कोई बात नहीं, तो एक काम कर लो ना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, इसको हटा दो। क्या करो, इसको हटा दो, लेकिन मैं ला के दिखाऊंगा, टेंशन वाली बात नहीं है। एक्स प्लस एट यहाँ कर लो, ये कितने हुए, तीन दो पाँच, और ये हो गया एक्स प्लस टेन, ठीक। ये कितने हो गए, छः हो गए टोटल। इन सभी का सम कर लो, सम करोगे तो सम करने के बाद यहाँ पर मैंने जो डैश लगाया है ये हटा दे रहा हूँ मैं, सॉरी कॉमा लगाया है, ये मैंने प्लस लगा दिया बीच में, ठीक है, प्लस लगा दिया। और बराबर में कितना आ गया हमारा, बराबर में कितना आ गया, वन एट्टी आ गया ना। तो अब ये बताओ कितना हुआ, एक दो तीन चार पाँच छः, यानी कि सिक्स एक्स प्लस कितना हुआ हमारा, दो चार दो छः, छः छः बारह, बारह आठ बीस, फिर उसके बाद इधर क्या है दस तीस, ये हो गया, और ये हो गया हमारा कितना वन एट्टी। तो यहाँ पर क्या निकल के आ गया, six x is equal to one fifty, x is equal to क्या निकल के आ गया, ये हो गया हमारा छः दूनी बारह, और ये हो गया छः पंचे तीस, पच्चीस निकल के आ गया एक्स बराबर। अगर एक्स बराबर पच्चीस निकल के आ गया तो अब इधर देखना, एक्स बराबर पच्चीस है, तो अब इसने पूछा कितना है, पूछा कितना है। अगर ये कहता कि सर सेकंड बता दीजिए, ठीक है, सेकंड नंबर बता दीजिए, थर्ड नंबर बता दीजिए, ठीक है, या फिर फोर्थ नंबर बता दीजिए, तो आप क्या फोर्थ नंबर या थर्ड नंबर नहीं पता है भाई, यहाँ से थर्ड नंबर निकालो कितना, सॉरी सेकंड नंबर निकालो कितना है, एक्स प्लस टू, और फिर बाद third number x plus four, ठीक, यहाँ पर फोर्थ नंबर कितना है, एक्स प्लस सिक्स, ठीक, निकालते चले जाओ। एक्स का वैल्यू कितना है, पच्चीस है ना, प्लस दो बराबर सत्ताईस, कितना सत्ताईस हो गया। सेकंड वाला, थर्ड कितना हुआ आपका एक्स प्लस फोर, यानी कितना हो गया आपका ये पच्चीस प्लस चार, ये कितना है पच्चीस प्लस चार बराबर उनतीस हो गया थर्ड नंबर। फोर्थ के बारे में बात कर लो, ये हो गया कितना, ये हो गया आपका पच्चीस प्लस छः, ठीक है, छः पाँच ग्यारह, ठीक, थर्टी वन। कोई दिक्कत? सारे के सारे आपके एक तरफ से निकाल सकते हो। स्मॉलेस्ट निकाल लो भाई, कितना आ गया पच्चीस आ गया, लार्जेस्ट निकालो पैंतीस आ जाएगा। सिंपल सी बात है एकदम, कोई डाउट वाली बात है क्या? नहीं, गुड। चलो समझ में आ गया, आंसर पता चल गया कैसे निकालना है, बहुत ही बेहतरीन। चलो तो ये हो गया आपका type number C. Type number C आपको समझ में आ गया, बहुत ही बेसिक था, ठीक। तो अब आगे बढ़े, आगे बढ़े देखते हैं। देखो खेल केवल कॉमन डिफरेंस का है, खेल केवल कॉमन डिफरेंस का है। अगर आपको कॉमन डिफरेंस पता है इन, इनके बीच में तो आपको निकालना बड़े आसानी से आ जाएगा, ठीक है। जैसे सब में क्या, इवन में क्या होता था, इवन में भी कॉमन डिफरेंस कितना है, दो है, और ऑड में भी कितना है, दो है, और डिपेंड करता है कि आपका ऑड है या इवन है, तो मैटर करता है हर एक चीज़, ठीक है।
तो इन सभी पॉइंट्स पे अगर आप ध्यान रखोगे तो आपका क्वेश्चन कभी गलत नहीं होगा, ठीक। चलो तो अब हम चलते हैं नेक्स्ट टाइप पे, टाइप नंबर डी, ठीक। चलो टाइप नंबर डी में क्या है हमारा, इसमें मैं लिखवा दे रहा हूँ आपको, बढ़िया कुछ टॉपिक है, पॉइंट्स हैं इसमें। हाँ तो देखो पहला पॉइंट इसमें है, ध्यान से दे, देखते रहना। अगर सभी संख्या संख्याएं जितनी भी हैं, अगर मान लीजिए जैसे अगर मैंने कहा ए का स्क्वायर, ठीक है, दो का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर, प्लस ऐसे करते करते एन का स्क्वायर तक पहुंच गया, ठीक है, प्लस एन का स्क्वायर, इसका सम अगर निकालना हुआ तो कैसे निकालोगे? अगर इस तरीके से कहा जाए, अगर लिखना चाहो तो यहाँ पर लिख सकते हो, एक से एन तक सभी धन पूर्णांकों यानी पॉजिटिव इंटीजर्स का योग, यानी sum of all positive integers from one to ten to N, ठीक है। अगर एन तक निकालना है, ठीक है, स्क्वायर ऑफ, अगर इनका स्क्वायर करके निकालना है, ठीक, तो क्या होगा यहाँ पे एन, फिर उसके बाद एन प्लस वन, फिर यहाँ पर two n plus one whole divided by यहाँ पर क्या आ जाएगा आपका टू, सॉरी सिक्स, ठीक, सिक्स आएगा। कोई दिक्कत वाली बात। अब ऐसे ही आपका दो पार्ट बनता है, ये केवल इंटीजर्स के लिए है, किसके लिए? इंटीजर्स के लिए। अगर यहीं पर मैंने कहा इवन के लिए बात की कर ली जाए, इवन की, इवन मतलब यहाँ पर दो का स्क्वायर कर दो, प्लस चार का स्क्वायर कर दो, प्लस छः का स्क्वायर कर दो, ऐसे करते करते एन, एन का स्क्वायर तक लेके जाओ, तो इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा, n into n plus one n plus two whole divided by six, ठीक। सेम ऐसे ही आपका ये ऑड का भी सेम है होता है, ऑड का भी सेम होता है, चाहे और ले मतलब इवन ले लो चाहे ऑड ले लो, दोनों का फॉर्मूला सेम होगा यहाँ पे, ठीक। तो अगर आप चाहो तो निकाल सकते हो कैसे भी करके। अगर मैं कहूँ, ठीक है, और ऑड में किस तरीके से सीरीज बनता है, ये बनता है एक का स्क्वायर प्लस तीन का स्क्वायर प्लस पाँच का स्क्वायर प्लस ऐसे करते करते यहाँ जो भी होगा आपका एन माइनस वन या फिर एन, ठीक, इस तरीके से एन माइनस वन का होल स्क्वायर, इस तरीके से, ठीक। समझ में आ गया। तो अब इस पर एग्जाम्पल ले लें, इस पर एग्जाम्पल ले लें, कोई दिक्कत वाली बात। इन सभी में इस तरीके से फॉर्मूले होंगे आपके, ऑड और इवन सभी के लिए ऐसे ही निकल के आता है, सेम टू सेम। मैं क्या करता हूँ, एक एग्जाम्पल लेके बताता हूँ आपको, ध्यान से देखते रहना।
मैंने कहा जैसे आपका इंटीजर्स की मैं बात कर लूँ, एक का स्क्वायर, दो का स्क्वायर प्लस तीन का स्क्वायर प्लस ये जाते जाते कहाँ तक जाएगा, बीस के स्क्वायर तक जाना है, ठीक है, बीस के स्क्वायर तक जाना है। तो अब यहाँ से निकालना क्या है हमें, एन बराबर क्या है यहाँ पे, एन बराबर यहाँ पर ट्वेंटी आता है, क्या आता है, ट्वेंटी आता है। तो हमें फॉर्मूला पता है कितना, सम बराबर कितना है, एन यानी एन, एन प्लस वन, फिर उसके बाद n plus sorry two n plus one whole divided by six, यही तो है फार्मूला। अब ध्यान से देखते रहना, अगर ये है तो अब इधर देखना, ये हो गया आपका ट्वेंटी, ये हो गया ट्वेंटी वन, ठीक है, twenty one plus twenty plus one, ये हो गया ट्वेंटी वन और ये हो गया कितना फोर्टी वन, ठीक, होल डिवाइडेड बाई सिक्स। यहाँ पर कितना आ गया दो, सॉरी ये हो गया तीन गुणे दो हो जाएगा ना, तो ये हो जाएगा दो, ये हो गया दस में बार गया और ये जाएगा आपका सात बार, ठीक है, तीन से काटोगे तो, तो तीन से इक्कीस जाएगा, तो हाँ सात बार। तो अब इधर कितना बचा है, ये आ गया आपका forty one multiplied by seven multiplied by ten. अगर आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा सात, सात चौक अट्ठाईस, ये हो जाएगा जीरो, अट्ठाईस सत्तर आपका आंसर आ गया, ठीक है, अट्ठाईस सत्तर आपका आंसर आ गया इसका सम, ठीक है, अट्ठाईस सत्तर। अब इसको मैं कह दूं कि आप ऑड और इवन के हिसाब से आप इसको सॉल्व करो, कैसे, अगर आपको ये वाला फॉर्मूला नहीं पता है तो ऑड और इवन के हिसाब से कैसे फॉर्मूला इसको सॉल्व करना होता है। ऑड में इवन में क्या बन जाता है पहले ये बताओ, इवन में क्या बनेगा पहले ये बताओ, यहाँ पर इवन में है क्या क्या, ऐसे अगर सीक्वेंस दिया है, अगर आपको नहीं पता है तो इवन और ऑड में कन्वर्ट कर लो। इवन और ऑड यानी कि इवन कितना है, दो है ना, फिर उसके बाद चार आएगा, फिर छः आएगा, फिर लास्ट में आपका बीस ही आएगा, यानी कि आ जाएगा कितना, दो का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर प्लस छः का स्क्वायर प्लस ऐसे करते करते आपका बीस का स्क्वायर तक आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपको अगर निकालना है तो यहाँ पर सम कितना निकल के आ गया है, सम कितना निकल के आ जाएगा, ये आ जाएगा बीस गुणे ट्वेंटी वन गुणे twenty two whole divided by six. यहाँ पर क्या आ जाएगा, यहाँ पर तीन, फिर ये आ जाएगा दस और ये हो जाएगा तीन सते इक्कीस, फिर ये आ जाएगा कितना, सात दूनी चौदह और ये होता है एक सौ चौवन जीरो, पंद्रह चालीस ही आपका आ गया, ठीक है, इसका सम पंद्रह चालीस आ गया इवन का। अब मैंने कहा इसको ऑड में कन्वर्ट करो, ऑड में कैसे कन्वर्ट करोगे भाई, जो बचा हुआ है यानी कि दो को निकाला है हमने, चार को निकाला है, छः को निकाला है, सात को, आठ, आठ को निकाला है, दस को निकाला है, बीस को निकाला है, लेकिन अभी बीच में जो एक बचा है, तीन बचा है, पाँच बचा है, इनको तो नहीं निकाले हो ना, तो अब एक का निकालो प्लस तीन को निकालो प्लस पाँच को निकालो, ऐसे करते करते उन्नीस तक जाओ, उन्नीस को निकाल लो, ठीक है। अगर उन्नीस को निकाल लिए हो तो अब यहाँ से सम निकालो, क्या हो जाएगा सम आपका, क्या हो जाएगा, एन बराबर हमें पता है कितना होना चाहिए लास्ट वाला टर्म, ठीक है, तो ये हो गया उन्नीस, फिर उसके बाद हो जाएगा बीस, फिर वो हो जाएगा इक्कीस, फिर यहाँ से अब क्या हो जाएगा whole divided by six. Formula same है, जो मैंने फार्मूला लिखा है ना वो सेम है, बस लिखते चलना। ये हो जाएगा तीन बार जाएगा दो से, फिर ये आ जाएगा दस, फिर ये तीन से काटोगे सात आ जाएगा। अब ध्यान से देखना, फिर ये हो जाएगा कितना, उन्नीस गुणे दस गुणे सात। अब भाई इसको मल्टीप्लाई करो, इसको मल्टीप्लाई करोगे तो आपका क्या निकल के आ जाएगा, सीधे सीधे ये आ जाएगा सात, हाँ नौ सात है तिरसठ, ये हो जाएगा तीन सात छः तेरह, एक सौ तैंतीस, तेरह तीस हो जाएगा, सिंपल सी बात है। कितना, तेरह और तीस, तेरह तीस निकल के आ गया, ठीक है। अब तेरह तीस अगर आपका निकल के आ गया तो अब हमें पता है कि इवन ऑड मिलाने के बाद आपका ये टोटल इंटीजर बनेगा, टोटल इंटीजर बनेगा ना, कैसे बनेगा ध्यान से देखना। फिर हमने कहा कि इंटीजर का जो एस सम होता है वो इवन और ऑड के सम के बराबर होता है, ठीक है। इधर देखो तो ये हो गया पंद्रह चालीस प्लस तेरह तीस, दोनों को ऐड करो, दोनों को ऐड करोगे तो ये हो जाएगा ज़ीरो, ये हो जाएगा सात, ये हो जाएगा आठ और ये हो जाएगा दो। अब बताओ क्या सेम आंसर नहीं आ रहा है, क्या सेम आंसर नहीं आ रहा है, अट्ठाईस सत्तर सेम आ रहा है ना, तो टेंशन वाली बात क्या थी सर। अगर ये वाला नहीं आया, ऐसे ऐसे ऐसे, देख रहे हो ना, एक ही सवाल को मैंने दोनों मतलब दोनों मेथड से करके दिखा दिया, दोनों सवालों को, ठीक है। एक सवाल था अपने पास, इंटीजर में हमने सवाल दिया आपको, इवन में कन्वर्ट कर दिया, कर दिया, ऑड में कन्वर्ट कर दिया, उसके बाद इन दोनों को सम करके मैंने बता दिया कि आंसर वही आने वाला है, इंटीजर वाला ही, ठीक है। तो इसी तरीके से आपको सवाल करना है, ठीक है। जब इन सभी को जब रिलेट करके चलोगे ना तो सारे पॉइंट्स आपको पता चल जाएंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होनी चाहिए। वेरी गुड। इन पे जो सवाल होगा मैं आपको दूंगा, टेंशन वाली बात इसमें बिल्कुल नहीं है, ठीक है। चलो तो यहाँ तक समझ में आ गया होगा आपको, गुड। तो अब इसके आगे बढ़ें, अब इसमें टाइप ई के बारे में बात करेंगे। किसके बारे में, टाइप ई के बारे में। अब टाइप ई क्या होता है हमारा, उसके बारे में बात करें। टाइप ई, ठीक। टाइप ई के बारे में क्या है मैटर, देखना ध्यान से। मैं सवाल बोलूँगा, आपको लिखना है बस चुपचाप, ठीक है। फिर मैं सॉल्व करके बताऊंगा कैसे करना है आपको। बहुत ही बढ़िया है सवाल और आपके एग्जाम में ऑलरेडी बेसिक बेसिक पूछे गए हैं, जैसे पॉलिटेक्निक के अगर आप देने गए तो वहाँ पे ज़रूर ऐसे सवाल देखने के लिए मिलेंगे। तो लिखिएगा <clears throat> दो संख्याओं का योग छियालीस तथा उनका अंतर चौदह है, कितना, फोर्टीन, ठीक है, चौदह, तो बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए, ठीक है। दो संख्याओं का योग छियालीस तथा उनका अंतर चौदह है, बड़ी संख्या ज्ञात करिए, ठीक है। अब english वाले लिखें, sum of two numbers is forty six, sum of two numbers is forty six and their difference is fourteen, and their difference is fourteen, find largest number, ठीक है, फाइंड लार्जेस्ट नंबर। दो संख्याओं का सम मैं लेट कर ले रहा हूँ, ठीक है, लेट कर रहा हूँ। माना दोनों संख्या कौन से हैं, दोनों संख्या कौन कौन से हैं, ए एंड बी, मैंने मान लिया ना भाई, दोनों संख्या ए और बी हैं। अब उनका सम कितना है, ए प्लस बी बराबर कितना दिया गया है फोर्टी सिक्स, और ए माइनस बी बराबर कितना दिया गया है फोर्टीन। तो अब ये बताओ क्या कह रहा है, इतना हमें पता चल गया है, तो अब इसमें लार्जेस्ट नंबर पता करना है, कौन सा लार्जेस्ट नंबर, यानी कौन सी बड़ी संख्या है, ठीक है। या मैं कह दे दूँ, पहला क्वेश्चन यही कह दूँ कि लार्जेस्ट है, और दूसरा क्वेश्चन मैं कह देता हूँ स्मॉलेस्ट नंबर भी पता कर लो, ठीक है, स्मॉलेस्ट नंबर भी पता कर लो। तो हर्ज क्या है भाई, जब बड़ा वाला पता कर रहे हो तो छोटा वाले भी पता चल जाएगा ऑटोमेटिक, ठीक। तो दोनों सवाल इस तरीके से हैं। तो अब देखो क्या करना है, ये आपके इक्वेशंस गिवन है। अब इसको उठाओ, इसको उठाओ, a minus b is equal to fourteen रखो यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पर फोर्टीन। अब ये हो गया plus minus b cancel out, ये हो गया आपका क्या टू ए, और ये हो गया आपका कितना, ये हो गया छः चार दस, और ये हो गया साठ टोटल, ठीक है। ए बराबर आपके आ गया थर्टी, कितना, ए बराबर आपका आ गया थर्टी। तो अब बता सकते हैं कि आपका बी कितना आएगा, बी कितना आएगा भाई, बी कितना आएगा, सिंपल सी बात है, ये हो गया आपका फोर्टी सिक्स माइनस थर्टी, ये आ गया कितना सिक्सटीन। यानी कि अब इसमें पता चल गया होगा कि लार्जेस्ट नंबर और स्मॉलेस्ट नंबर कौन सा है। लार्जेस्ट नंबर आपका आ गया कितना, आपका आ गया थर्टी, और स्मॉलेस्ट नंबर आपका आ गया कितना सिक्सटीन। सभी का आंसर पता चल गया, कोई दिक्कत वाली बात, बहुत ही बेसिक था। ऐसे क्वेश्चंस आप लोग बचपन में बहुत किए हैं, ठीक है, तो अब आगे भी करते रहेंगे। और इस पर जब लेवल और उठेगा, मैं इसके लेवल को जब थोड़ा सा और उठाऊंगा तो पता चलेगा आपको कि हाँ, कि ऐसे भी सवाल आते हैं। तो चलिए देखते हैं कौन से सवाल हैं। चलो तो अब लिखिए दूसरा सवाल आप लोग। दो संख्याओं का योग, दो संख्याओं का योग उनके अंतर का दो गुना है। दो संख्याओं का योग उनके अंतर का दो गुना है। यदि छोटी से द, छोटी संख्या दस है, यदि छोटी संख्या दस है तो बड़ी संख्या ज्ञात करिए।
अब अंग्रेजी वाले लिखें, the sum of two numbers, the sum of two numbers is twice of their difference, is twice of their difference. If small number is 10 then find the largest number, ठीक है, is if smallest number is 10 then find the largest number, ठीक है। तो हमारा स्मॉलेस्ट नंबर कितना दिया गया है, स्मॉलेस्ट नंबर आपका दिया गया है 10, ठीक। तो हमें लार्जेस्ट नंबर यानी लार्ज नंबर जो भी है आपका फाइंड आउट करना है, ठीक है। और ये क्या कह क्या रहा है, कह क्या रहा है, ध्यान से सुनना कि दो संख्याओं का योग उनके अंतर का दो गुना है, ठीक है, उनके अंतर का दो गुना है। तो मैंने क्या कहा, संख्याओं का योग मान लेते हैं कि लेट कर लेते हैं कि हमारी संख्या कौन कौन से हैं, नंबर्स कौन से हैं, नंबर्स कौन कौन से हैं, ए एंड बी, ठीक है। अब इनके संख्याओं का योग ए प्लस बी, हमने क्या कहा, ए प्लस बी है, उनके अंतर का, उनके अंतर का ए माइनस बी, उनके अंतर का दो गुना है, कितना, दो गुना है, मल्टीप्लाई बाई टू। क्या समझे, ध्यान से सुनना, सम ऑफ, ठीक है, sum of two numbers is equal to between, मतलब डिफरेंस बिटवीन देम, और फिर उसके बाद इनका ट्वाइस, सीधे सीधे, यानी कि उनके अंतर का दो गुना है, उनके अंतर का दो गुना है, तभी तो इसके बराबर होगा। अब जब इस तरीके से हो गया तो अब ध्यान से सुनना, अगर इसमें छोटी संख्या मैं मान लेता हूँ कि छोटी संख्या जो हमारी है b बराबर दस है, ठीक है, अगर b बराबर दस है तो यहाँ पर ध्यान से देखना, ध्यान से देखो, a plus दस बराबर यहाँ पर a minus दस, फिर ये हो गया आपका मल्टीप्लाइड बाई टू, यहाँ कितना आ गया टू ए माइनस बीस। अब ये इधर उधर करोगे तो ये आ जाएगा कितना, a बराबर, ये उधर जाएगा तो ये आ जाएगा माइनस ए और इधर आ जाएगा माइनस तीस, तो माइनस माइनस प्लस, यानी a बराबर कितना आ गया तीस, a बराबर कितना आ गया तीस आ गया। अब यहाँ से पता चल गया कि कौन सा लार्जेस्ट है कौन सा स्मॉलेस्ट है। भाई स्मॉलेस्ट हमें पता है कौन सा, दस है, तो लार्जेस्ट हमें पता चल गया कितना है गया हमारा तीस, सिंपल सी बात है, कितना तीस। तो ये हो गया आपका आंसर, ठीक। कोई दिक्कत वाली बात, I hope आपको कोई दिक्कत वाली बात होगी नहीं। तो जितने भी क्वेश्चंस मैं आपको पीडीएफ में प्रोवाइड करूंगा वो सारे के सारे आपको क्वेश्चंस लगातार आपको लगाते रहना है, ठीक है। कोई दिक्कत वाली बात हो तो बता देना आप लोग, ठीक। चलो अब एक बेसिक कॉन्सेप्ट और है थोड़ा सा, तो उसके बारे में हम लोग देखने वाले हैं, बस छोटा सा है। अब इसको ध्यान से देख लेना, उसके बाद ये वीडियो फाइनल होता है आपका, ठीक है। तो देखो अब एडिटिव इनवर्स, इनवर्स के बारे में जान, जान लो आप लोग। एडिटिव इनवर्स, एडिटिव इनवर्स यानी कि योगात्मक, योगात्मक प्रतिलोम, योगात्मक प्रतिलोम के बारे में हमें पता करना है। सर ये क्या होता है? देखो योगात्मक प्रतिलोम, अगर कोई दो संख्या दी गई है, कोई दो संख्या दी गई है, माना मैंने कहा, मैंने कहा कि एग्जाम्पल के तौर पे मैं ले रहा हूँ, ठीक है, मैंने कहा तीन प्लस चार, ठीक, आपको ये दिया गया है, ठीक है, कुछ भी ऐसे आपको दिया गया है। ये देने के बाद कह रहा है कि आप इसका निकालो क्या, योगात्मक प्रतिलोम। तो मैंने इनको जोड़ा, आ गया इसका रिजल्ट सात। तो अब हमें कहा गया कि इसका इनवर्स निकालना है। ये हमने क्या किया, पहले पहला पहला स्टेप हमने किया ऐड, यानी एडिशन किया हमने इसका। एडिशन करने के बाद फिर हमने क्या कहा, इनवर्स निकाल दो इसका। इनवर्स निकालने का मतलब जब ऐड करके आप इनवर्स निकालते हो तो आप सामने इसके माइनस लगा देना बस, और कुछ मत करना। क्या करना है, माइनस लगा देना है सामने बस, और कुछ नहीं। आप जब माइनस लगा दोगे तो इसका आंसर आ जाएगा आपका इनवर्स में यही, ठीक है। तो <clears throat> समझ में आया? अगर मैं क्वेश्चन की बात करूं तो सीधे सीधे पहला क्वेश्चन आपके आपके आया है, पॉलिटेक्निक में आया है ऐसा क्वेश्चन, कहा है कि पाँच का पाँच का पाँच का योगात्मक प्रतिलोम निकालें। क्या निकालें? एडिटिव इनवर्स, एडिटिव इनवर्स क्या होगा, ठीक है, इनवर्स क्या होगा। अगर एडिटिव इनवर्स क्या होगा इसके बारे में पता करना है तो सीधे सीधे आंसर ले ही लिख के चले आना। वहाँ ऑप्शन होगा माइनस पाँच, कहीं माइनस पाँच लगा होगा वहीं आपको लगा के चला आना है बस, और कुछ नहीं। जब भी एडिटिव इनवर्स, एडिटिव का मतलब क्या होता है, जोड़ होता है, ठीक है, जोड़ होता है, और उसका इनवर्स, उसका उल्टा क्या हो जाएगा, उसका रेली, रे, मतलब रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा आपका, भाई माइनस ही तो होगा ना, प्लस का क्या होगा उल्टा, माइनस, बस सिंपल सी बात है। ऐसे ही आपका यहाँ पर देखो, अब <clears throat> ये हो गया आपका क्वेश्चन, ठीक है। अब इसी तरीके से मैं आगे बढ़ूँ, ठीक है, तो आगे बढ़ूँ, अगर आपसे कह दिया जाए कि माइनस पाँच का अगर आपको निकालना है, माइनस पाँच का अगर इनवर्स निकालना है, एडिटिव इनवर्स निकालना है, तो ये हो जाएगा आपका पाँच, सिंपल सी बात है। माइनस का क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। बहुत ही बढ़िया है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होनी चाहिए। अगर मैं कह दूं कि दो दो बटे पाँच प्लस चार बटे पाँच ऐसे कर दूं तो इनका क्या आ जाएगा, इनका भी आ जाएगा, ये छः बटे पाँच आ जाएगा, ये छः बटे पाँच है ना, इनका एडिटिव इनवर्स क्या हो जाएगा, माइनस छः बटे पाँच। इस तरीके से, यानी सम करके फिर उसके बाद जो रिजल्ट निकल रहा है उसके सामने माइनस माइनस लगाना है बस, और कुछ नहीं करना है, ठीक। समझ में आया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होनी चाहिए। वेरी गुड। चलो तो अब इसके आगे एक और <clears throat> एक और है जिसे हम कहते हैं गुणात्मक प्रतिलोम। क्या कहते हैं, गुणात्मक प्रतिलोम या फिर गुणज प्रतिलोम या गुणक, ठीक है, गुणात्मक प्रतिलोम।
इसे कहते हैं मल्टीपल मल्टीप्लेटिव इनवर्स, ठीक है। अगर इनका इनवर्स निकालना है भाई, गुणात्मक प्रतिलोम, अब सीधे सीधे पता चल रहा है कि गुणात्मक की बात कर रहा है, यानी कि अगर कोई चीज़ गुणा है, यानी कि कोई मल्टीपल है, मल्टीपल आपके पास रखा हुआ है, अब उसके बाद क्या करना है, उसका प्रतिलोम निकालना है, यानी उसका इनवर्स निकालना है, उसका रेसिप्रोकल निकालना है। अगर रेसिप्रोकल शब्द भी कहीं हो, देखो एग्जाम में मैक्सिमम यूज़ करता है रेसिप्रोकल, ठीक है। एग्जाम में जब आपको न कोई नंबर वहाँ पर लिखा होगा या फिर कुछ क्वेश्चन लिखा रहेगा तो वहाँ रेसिप्रोकल, उल्टा का मतलब वहाँ रेसिप्रोकल यूज़ किया जाता है। रेसिप्रोकल क्या, ध्यान से देखना, रेसिप्रोकल, ठीक। ये इसका भी मतलब ही क्या होता है, उल्टा होता है। इनवर्स का भी मतलब आपका उल्टा होता है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको जब यूज़ करेगा, हिंदी वालों के लिए प्रतिलोम हो सकता है या फिर या फिर विलोम हो सकता है, ठीक है। इस तरीके से आपको यूज़ करेगा। ये दोनों शब्द एक ही हैं, बस यही है कि इनका जगह अलग अलग जगह पे उपयोग होता है, ठीक है। आप चाहे जहाँ यूज़ कर सकते हो। अगर यूज़ हो गया तो इसका मतलब ही वही समझ, समझना उल्टा ही होता है। तो ऐसे ही यहाँ पर गुणात्मक की बात कर रहा है तो हमें क्या करना है, जो वैल्यू होगा उसको डिवाइडेड बाई में कर देना है। यानी कि अगर कह दे कि पाँच का गुणात्मक प्रतिलोम बताओ, ठीक है, तो क्या करना है, वन बाई फाइव कर देना है, ठीक है। अगर मैं कह दूं कि तीन बटे पाँच का अगर हमें गुणात्मक प्रतिलोम बताना है तो क्या करोगे, one by three by five, यानी पाँच ऊपर चला जाएगा, फिर फाइव बाई थ्री आंसर आ जाएगा। समझ रहे हो? चलो मैं लिख के बता दे रहा हूँ आपको, ध्यान से सुनना, ठीक है। मैंने कहा ए बाई बी का क्या निकालना है, मल्टीपल मतलब ये मल्टीप्लिटिव इनवर्स, अगर ये निकालना है तो क्या करोगे, कुछ नहीं सर, एक बटे ए ए बाई बी, ठीक, ये क्या हो जाएगा, बी बाई ए आ जाएगा आपका आंसर, ठीक। समझ में आया? ऐसे ही क्वेश्चन आपके मैं लिख दे रहा हूँ यहाँ पे, ध्यान से सुनना। एक बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। अगर मैंने कहा मैंने कहा पाँच का मल्टीपल इनवर्स निकालो, ठीक है, मल्टीप्लिटिव इनवर्स निकालो, अगर ये निकालना है यानी गुणात्मक प्रतिलोम निकालना है इसका, तो क्या करोगे, वन बाई फाइव कर देना, ठीक है। अगर मैंने कहा दो <clears throat> तीन बटे सात निकालो, सात का मल्टीपल मल्टीपल इनवर्स निकालो, क्या हो जाएगा, सात बटे तीन आ जाएगा। कोई दिक्कत वाली बात? अब इसी पे मैं सभी से बहुत ही बढ़िया है, इसको आप नोट कर लो। उसके बाद मैं इस पे दोनों पे एक क्वेश्चन देना चाहूँगा आपको, ठीक है। एक क्वेश्चन है लास्ट में सबसे बढ़िया वाला, ठीक, क्वेश्चन क्या कह रहा है ध्यान से सुनना, कहाँ गया, हम्म सुनो, the additive and multiplicative multiplicative inverse of कितना का था ये, हम्म one by six plus one by five is, ठीक, ये तो ये तो है आपका सवाल। ठीक, अब ये सवाल है तो अब इसको निकालना है, दोनों पूछा है एक साथ, एडिटिव और मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। अगर ये दोनों पूछा है तो क्या करना पड़ेगा, सबसे पहला पहला स्टेप इसका यही है कि ये सवाल क्या दिया गया है, ध्यान से देखना, एक बटे छः, एक बटे छः प्लस एक बटे पाँच, इनको क्या कर दो, सबसे पहले ऐड कर दो, ये एलसीएम हो गया तीस और ये हो गया छः पाँच ग्यारह, ग्यारह बटे तीस आपका आंसर आ गया। ठीक है, ये क्या है, ये आपका केवल ऐड है, यानी कि पहला स्टेप, पहला स्टेप क्या था, एडिशन करना था हमें। अब एडिशन के बाद अब आपका पहला आंसर निकलना चाहिए, यानी कि एडिटिव, एडिटिव की बात कर रहा है ना, एडिटिव इनवर्स की बात कर रहा है, एडिटिव इनवर्स की बात कर रहा है। अब एडिटिव इनवर्स क्या हो जाएगा इसका, हमने क्या कहा था, माइनस लगाओ डायरेक्ट, ग्यारह बटे तीस, ये आपका आ गया आंसर। क्या समझे? अब यहीं पर दूसरा अगर कह दिया कि मल्टीप्ल मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स अगर पूछ रहा है तो यहाँ पर इसको निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, कुछ नहीं सर, एक बटे ग्यारह बटे तीस कर देना है और ये हो जाएगा आपका तीस बटे ग्यारह हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका आंसर। क्या समझ में आया? बहुत ही बढ़िया। यही सारे पॉइंट्स हैं आपके एग्जाम में, जब भी आप देखोगे तो वहाँ आपको पता चल जाएगा योगात्मक प्रतिलोम और गुणात्मक प्रतिलोम से जो भी सवाल आएंगे वो आप आराम से कर जाओगे। तो यही सब हैं पॉइंट्स, ठीक है, नोट कर लो और बढ़िया से इसको तैयार करना, ठीक। जितने भी पॉइंट्स मैं लिखा रहा हूँ सारे के सारे पॉइंट्स आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं, तैयार करते रहना सारे के सारे आपके। चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में एक नए कॉन्सेप्ट के साथ। Thank you very much and take care.